तो जब भी आपको होटल वाली biryani खानी है और ज़्यादा मेहनत नहीं करनी है तो आप एक बर्तन में आसान तरीके से परफेक्ट मेज़रमेंट वाली इस biryani की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। एक गिलास चावल के लिए डेढ़ गिलास पानी, हाई फ्लेम पे दो सीटी और प्रेशर कुकर जब ठंडा हो जाए तब आप इसे खोलें। उससे rice एकदम सही बनेंगे, गीला नहीं होगा, कच्चा नहीं रहेगा। परफेक्ट मेज़रमेंट वाली रेसिपी है ये।
तो चलिए आज की सुपर टेस्टी वेज बिरयानी की रेसिपी को शुरू करते हैं।
प्रेशर कुकर में वेज बिरयानी बनाने के लिए सबसे पहले हम प्रेशर कुकर में तेल गरम करेंगे। तो आधा कप के करीब तेल गरम करें। जैसे ही तेल गरम हो जाएगा हम इसमें चार मीडियम साइज़ के प्याज कटे हुए डाल देंगे। तो प्याज को ना आप ऐसे लंबाई में काट लें और अलग अलग कर लें। biryani के ऊपर जो ब्राउन वाली Onion होती है ना, पहले हमें वही बनाना है। तो जैसे ही तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा हम इसमें ये प्याज डाल देंगे। तेल ज़्यादा गर्म हो तभी प्याज को डालें और गैस का फ्लेम हाई करके इसे तब तक फ्राई करें जब तक इसका कलर जो है वो डार्क ब्राउन नहीं हो जाए। बीच बीच में इसे आप ऐसे मिक्स करते रहें। तो थोड़ी देर में आप देखेंगे ना कि प्याज का कलर ऐसा आ गया है, लेकिन हमें प्याज को इससे भी ज़्यादा डार्क करना है। तो इसे ऐसे मिलाते रहें और जब प्याज का कलर जो है वो इस लेवल पे पहुंच जाएगा, ये देखिए, तभी हमें इसे निकाल लेना है। इससे ज़्यादा नहीं पकाए, नहीं तो प्याज का कड़वा टेस्ट आएगा। तो यहाँ पे प्याज दिखने में डार्क ब्राउन है, लेकिन थोड़ी देर में ये नॉर्मल हो जाएगा, मतलब थोड़ा सा कलर इसका और हल्का आ जाएगा। तब हम सेम तरीके से बाकी के प्याज को फ्राई कर लेंगे। अगर आप ज़्यादा तेल इस्तेमाल कर रहे हैं तो पूरे प्याज को एक साथ फ्राई कर सकते हैं, और अगर आपको biryani में ब्राउन Onion नहीं चाहिए तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। अब हम क्या करेंगे कि ये जो बचा हुआ तेल है इसमें हम थोड़े से खड़े मसाले डालेंगे। तो इसमें मैंने यहाँ पे जीरा लिया है, Shahi jeera लिया है, दालचीनी, जावित्री, एक बड़ी इलायची और एक तेज़पत्ता लिया है। इन सबको हम ऐसे तेल में डाल देंगे। बड़ी इलायची को क्रश कर ले। इसके बाद हम इसमें दो मीडियम साइज़ के प्याज कटे हुए डाल देंगे। ध्यान रहे biryani में प्याज का इस्तेमाल ज़्यादा होता है, इसलिए थोड़ा टेंशन फ्री होकर प्याज डालें। प्याज को हम लाइट ब्राउन होने तक ऐसे पका लेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखें यहाँ पे। इसके बाद हम इसमें सारी सब्जियाँ डाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने गाजर, बीन्स, ये बंद गोभी, इसके साथ थोड़ा Paneer और दो हरी मिर्च लिया है। तो Paneer और हरी मिर्च छोड़ के बाकी सारी सब्जियाँ एक साथ डाल दें। सब्जियों को हम प्याज के साथ ही भून लेंगे। तो गैस का फ्लेम हम मीडियम रखेंगे और इसे ऐसे दो मिनट के लिए फ्राई होने देंगे। जैसे ही सब्जियाँ थोड़ी सॉफ्ट हो जाएंगी हम इसमें डाल देंगे अदरक और लहसुन का पेस्ट। अदरक और लहसुन के पेस्ट को हम पहले मीडियम फ्लेम पे भून लेंगे। जैसे ये थोड़ा सा पक जाएगा हम इसमें मसाले डाल देंगे। तो एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर, आधी छोटी चम्मच Garam masala powder और लास्ट में दो बड़े चम्मच Biryani masala powder डालेंगे। किसी भी ब्रांड का Biryani masala powder आप रेडीमेड इस्तेमाल कर सकते हैं। मिला दें इन सबको। तो यहाँ पे हमने मसालों को भी थोड़ा तेल में पका लिया है और अब हम इसमें डालेंगे दही। तो दही डालने से पहले ना गैस को बंद कर दे ताकि तेल थोड़ा ठंडा हो जाए, नहीं तो कभी-कभी क्या होता है ना कि गर्म तेल में जाते ही दही फट जाती है।
तो जब ये ठंडा हो जाएगा तब हम इसमें दही डालेंगे। तब तक हम क्या करते हैं कि थोड़ा सा गर्म दूध में केसर भिगो के रख देते हैं। biryani में केसर बहुत अच्छा फ्लेवर लेके आता है, लेकिन अगर आपके पास नहीं है या आप नहीं यूज़ करना चाहते हैं तो इसे आप स्किप कर सकते हैं। तो इसके साथ ही ना मैं यहाँ पे थोड़ा सा Food colour भी पानी में मिला के रख देती हूँ। Food colour biryani में ऑप्शनल है। Food colour डालने से biryani का जो rice होता है ना वो ज़्यादा अच्छा दिखता है। तो यहाँ पे मैंने ये Food colour भी रेडी करके रख दिया है। अब हम चावल को धो लेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक glass बासमती चावल लिया है। माप के लिए मैंने ये नॉर्मल पानी पीने का glass लिया है। अगर आप मेजरिंग कप का इस्तेमाल करें तो सवा कप यानी 1.25 कप rice आपको लेना पड़ेगा। तो यहाँ पे ये दोनों मेज़रमेंट मैं आपको दिखा देती हूँ। तो एक glass चावल के लिए हमें कितना डेढ़ glass पानी इस्तेमाल करना है। चावल को पहले पानी से अच्छे से धो ले दो तीन बार। चावल को हमें पहले से भिगो के नहीं रखना है, मतलब हमने जो मसाला रेडी करके रखा है ना तभी तक चावल को धो के रख लेना है। मतलब दो से तीन मिनट आपको चावल को ऐसे पानी में भीगा हुआ रखना है, भिगो के नहीं रखना है, भीगा हुआ। तो यहाँ पे मसाला जो है वो ठंडा हो चुका है, तो अब हम इसमें डाल देंगे दही। तो यहाँ पे प्लेन वाली जो दही आती है ना, मतलब बिना फ्लेवर वाली खट्टी दही, वही डाला है मैंने। थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल दें, थोड़ा सा पुदीना पत्ता डाल दें। इसके साथ हम इसमें आधी छोटी चम्मच के करीब नमक डाल देंगे। मिला दें इन सबको। जैसे ही दही मसालों में अच्छे से मिल जाएगा हम गैस को ऑन कर देंगे। तो यहाँ पे ये देखिए मैंने इसे मिला दिया है। अब हम गैस को ऑन करके पहले दो मिनट इसे मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे ताकि दही जो है वो मसालों के साथ मिल जाए और उसका खट्टा टेस्ट जो है वो चला जाए। तो यहाँ पे गैस का फ्लेम मीडियम करके आप इसे दो मिनट पकने दें। दो मिनट बाद आप देखेंगे कि यहाँ पे ये दही मसाले अच्छे से मिल गए हैं। तो अब हम इसमें डाल देंगे Paneer और उसके साथ हरी मिर्च। तो यहाँ पे Paneer के चार पांच टुकड़े आप ले लें या जितना Paneer आपको खाना है उस हिसाब से आप Paneer डालें। ये हरी मिर्च डाला मैंने, मिला दें इन सबको। तो ये हमारी biryani की सब्ज़ी जो है वो बनके तैयार है, जो लेयर्ड में हम नीचे लगाते हैं। तब हम क्या करेंगे कि biryani की लेयरिंग करेंगे। तो उसके लिए ना पहले गैस को बंद कर दे। इससे क्या होगा कि सारी चीज़ें बराबर पकेगी, नहीं तो नीचे से ये मसाला ओवर कुक हो जाएगा। तो यहाँ पे ये हमारा बेस जो है वो रेडी हो चुका है। अब हम जैसे दम biryani के लिए लेयर बनाते हैं ना वैसे ही बनाएंगे। तो मसालों को अच्छे से मिक्स करके और बराबर भाग में ऐसे डिस्ट्रीब्यूट कर दें। इसके बाद हम क्या करेंगे कि जो भुना हुआ प्याज हमने रखा है पहले वो डाल देंगे। तो पूरा प्याज नहीं डालना है, थोड़ा सा प्याज पहले नीचे की लेयर में डालें, फिर इसके ऊपर पुदीना का पत्ता डाल दें, धनिया पत्ता डाल दें। इसके ऊपर हम एक चम्मच घी डाल देंगे। घी से rice जो है वो अच्छा बनता है, थोड़ा मॉइस्चर रहता है उनमें। इसके बाद थोड़ा सा biryani मसाला या फिर गरम मसाला आप इसके ऊपर स्प्रिंकल कर दें। इसके बाद जो हमने केसर में दूध भिगो के रखा था ना, नहीं दूध में केसर भिगो के रखा था, वो डाल देंगे और इसके ऊपर हम ये चावल डाल देंगे। तो चावल को पहले से भिगो के नहीं रखना है। अगर आप चावल को भिगो के रख रहे हैं तो पानी का इस्तेमाल कम करें। तो चावल मैंने पूरा स्प्रेड कर दिया है। इसके ऊपर वापस हम ये भुना हुआ प्याज रख देंगे। वापस सेम लेयरिंग हमको करनी है। तो इसके बाद प्याज, धनिया पत्ता, पुदीना पत्ता जो हमने बेस में किया ना, सेम चीज़ यहाँ पे ऊपर भी अप्लाई करना है। तो घी डाला मैंने, इसके साथ ये biryani masala powder, केसर वाला दूध, और इसके ऊपर हम डाल देंगे ये Food colour. तो जैसा कि मैंने बताया कि अगर आपको लगता है कि Food colour नहीं इस्तेमाल करना है तो आप उसे स्किप कर सकते हैं। हम kesar दूध डाल ही रहे हैं तो उससे अच्छा कलर आ जाएगा। इसके ऊपर हम नमक स्प्रिंकल कर देंगे। ध्यान रहे नमक हमने बेस में भी डाला है तो नमक हिसाब से डालना है। अब हम इसके ऊपर पानी डाल देंगे। तो एक glass चावल के लिए डेढ़ glass यानी 1.5 glass पानी इस्तेमाल करना है। पानी डालने के बाद इसे हल्के हाथों ऐसे शेक कर देना है ताकि पानी जो है वो हर तरफ बराबर हो जाए। तो अब हम क्या करेंगे, गैस को ऑन कर देंगे और प्रेशर कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे। तो पानी का मेज़रमेंट आपको ध्यान रखना है कि जिस बर्तन से आप चावल इस्तेमाल कर रहे हैं उसी बर्तन से डेढ़ गुना पानी ऐड करना है प्रेशर कुकर में। तो यहाँ पे प्रेशर कुकर को बंद किया मैंने। अब हम गैस का फ्लेम हाई कर देंगे और दो सीटी हाई फ्लेम पे लगने देंगे। आप चाहिए तो एक सीटी हाई फ्लेम पे और धीमी आंच पे पाँच मिनट पका सकते हैं, उससे भी biryani सही बनती है। तो यहाँ पे मैंने दो सीटी लगा दी है, गैस को बंद कर दे और प्रेशर कुकर को ठंडा हो जाने दे, उसके बाद खोले। जब इसका प्रेशर निकल जाए ना तब इसे आप ऐसे खोल के और इसके ऊपर थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता डाल दें और उसके बाद वापस दो मिनट के लिए बंद कर दें। उसके बाद खोल के आप इसे सर्व कर सकते हैं। तो इससे biryani से बहुत अच्छी खुशबू आती है। ये करना ऑप्शनल है, आप चाहिए तो डायरेक्ट खोल के भी सर्व कर सकते हैं इसे। तो ये हमारी biryani जो है वो बन के तैयार है। ये देखिए rice एकदम परफेक्ट खिले खिले बने हैं, एक दूसरे से चिपका हुआ भी नहीं है और ओवर कुक भी नहीं है और कच्चा भी नहीं है। यहाँ पे मैं आपको क्लोज एंगल भी दिखा देती हूँ और नीचे की rice को भी निकाल के दिखा देती हूँ। ये देखिए है ना एकदम सही से पका हुआ। तो अब हम चलते हैं इसे सर्व करने के प्रोसेस में। तो सर्व करते वक्त ना biryani को ऐसे नीचे से एक साइड से निकालें ताकि सब्जी मसाले जो है वो प्लेट में बराबर जाए। तो जब भी आपको होटल वाली biryani खानी है और ज़्यादा मेहनत नहीं करनी है तो आप एक बर्तन में आसान तरीके से परफेक्ट मेज़रमेंट वाली इस biryani की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। एक glass चावल के लिए डेढ़ glass पानी, हाई फ्लेम पे दो सीटी और प्रेशर कुकर जब ठंडा हो जाए तब आप इसे खोलें। उससे rice एकदम सही बनेंगे, गीला नहीं होगा, कच्चा नहीं रहेगा। परफेक्ट मेज़रमेंट वाली रेसिपी है ये। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की ये सुपर टेस्टी veg biryani की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। अगर आज की रेसिपी ट्राई करने के बाद आपको पसंद आए तो प्लीज़ आप मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।